अक्षरा के बाद अब ज्योति सिंह आ रही हैं पवन सिंह के खिलाफ। जी हाँ, पवन सिंह और विवाद दोनों एक दूसरे के पूरक हैं। कभी पवन सिंह विवादों में तो कभी विवाद पवन सिंह को घेर लेते हैं। अब विवाद जो हुआ है वो ज्योति और पवन सिंह में क्यों हुआ है? आपको बता दें कि आज पवन सिंह की दूसरी पत्नी नीलम को मरे हुए तकरीबन छः साल हो चुके हैं। पवन सिंह अपनी दूसरी पत्नी को याद करते हुए लिखते हैं कि ये मेरे जीवन की बहुत बड़ी क्षति है कि तुम मेरे पास नहीं हो। उन्हें याद करते हुए अपने इंस्टाग्राम अकाउंट, अपने सोशल मीडिया अकाउंट जितने भी हैं सभी पर वो नीलम को याद करते हैं और उन्हें भावभीनी श्रद्धांजलि देते हैं। ठीक थोड़े ही देर बाद पवन के जितने भी फैंस हैं, जितने भी उनके फ़ैन फॉलोइंग है, सभी नीलम को भावभीनी श्रद्धांजलि देते हैं। ये सब कुछ आम है, लेकिन ख़ास तब होता है जब ज्योति सिंह नीलम सिंह को भावभीनी श्रद्धांजलि तो देती हैं, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। ज्योति को नीलम सिंह से हमदर्दी होनी ही चाहिए। जिस सिचुएशन में उन्होंने आत्महत्या की थी उस सिचुएशन को मद्देनज़र रखते हुए। वैसे गलत इसमें ज्योति ने कुछ नहीं किया, लेकिन जो कि उन्होंने अपने इंस्टा के पोस्ट पर लिखा है उसे पढ़ने के बाद हंगामा मच गया। हंगामा ये कि जो इज्जत और सम्मान आपको जीते जी नहीं मिला वो आपको भगवान के चरणों में मिले। ऐसा लिखने के बाद अब नीलम के इस अकाउंट पर लोग ये पूछ रहे हैं कि भाई क्या हुआ था ऐसा, और वहीं पवन सिंह के अकाउंट पर लोग नीलम सिंह को भावभीनी श्रद्धांजलि तो दे रहे हैं, लेकिन ये पूछ रहे हैं कि क्या वजह है कि आपकी तीसरी पत्नी आपसे तकरीबन डेढ़ साल से दूर है। वैसे आपको बता दें कि नीलम और पवन के रिश्ते सामान्य तो नहीं थे, क्योंकि सामान्य अगर रिश्ते होते तो नीलम ऐसा कदम बिल्कुल नहीं उठाती। आपको ये भी हम बता दें कि नीलम को हमेशा से पवन की जो लाइफस्टाइल है उससे परेशानी थी ही, क्योंकि वो एक गांव की महिला थी। जैसी एक्सपेक्टेशन उन्हें पवन से थी उस तरह की एक्सपेक्टेशन को पवन फुलफिल नहीं कर पा रहे थे, सिर्फ और सिर्फ अपने बिजी करियर की वजह से। जिस चीज़ की हमेशा से एक चिढ़ और चुभन हमेशा से नीलम के मन में रह गई। और ये तो अभी तक मीडिया में कभी खुलकर नहीं आया कि किन वजहों से या किन कारणों से पवन की पत्नी नीलम ने आत्महत्या की। लेकिन आपको ये बता दें कि अब पवन सिंह को उनकी कमी बहुत खल रही है। आज भले नीलम नहीं है तो क्या, पवन ने उनके नाम पर अपने घर का नाम रखा है और आज उनकी कमी उन्हें इस कदर खल रही है कि अपने पूरे करियर में पहली बार अपनी पत्नी को उन्होंने भावभीनी श्रद्धांजलि दी है और जिस तरह से शब्दों का प्रयोग किया है, उन्हें देखकर ये लग रहा है कि कहीं न कहीं पवन सिंह बहुत पछता रहे होंगे। आप क्या सोचते हैं इस बारे में हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए।